Hello everyone, good morning. तो कैसे हैं आप सब? होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। चलिए देखिए, आज की क्लास में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास टेंथ का जो नया टॉपिक होगा वो है आपको कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। देखिए क्लास टेंथ से जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है उसमें आपको डायरेक्ट स्टार्ट है distance formula से। आप इस फार्मूला को देखे होंगे, लेकिन अभी इस Video में आपको बताना चाह रहे हैं derivation, how to derive of, मतलब how to derive this formula. ये जो फार्मूला है आपको distance between two points. देखिए वैसे तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का जो बेसिक चीज़ें होता है वो आपको क्लास नाइन्थ में आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अगर नहीं पढ़े तो उसका लिंक आपको हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे क्लास नाइन्थ में जो बताया गया है, क्योंकि किसी पॉइंट्स का कोऑर्डिनेट कैसे फाइंड करते हैं, उसका कोऑर्डिनेट कैसे निकलता है, ठीक है। क्योंकि कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री होता ही है जो किस एक जो प्लेन होता है कार्टेशियन प्लेन, उस प्लेन में क्या करते हैं हम लोग, किसी पॉइंट के पोजीशन को रिप्रेजेंट करते हैं। ये लोग ये चीज़ें हम लोग क्या सीखते हैं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में। लेकिन इसमें कुछ जो एडवांस थ्योरीज है जिसमें क्या है आपको distance formula से स्टार्ट है। यहाँ हम लिखे आपको derivation of distance formula, ठीक है। distance formula कैसे ड्राइव करेंगे, तो एक जनरल वैल्यू ले लिए हम क्या, the distance between two points. एक पॉइंट्स ए है जिसका कोऑर्डिनेट है एक्स वन वाई वन, दूसरा दूसरा पॉइंट जो है आपको बी जिसका coordinate x two y two है। तो उस दोनों पॉइंट के बीच का जो डिस्टेंस होगा वो x two minus x one to the whole square plus y two minus y one to the whole square, उसका स्क्वायर रूट हो जाएगा। इसको थोड़ा पहले क्वेश्चन समझिए, ठीक है। क्वेश्चन क्या करें, उसके बाद कैसे ड्राइव करेंगे। बहुत ही सिंपल इसका डेरिवेशन है, एकदम सिंपल है, ठीक है। तो डेरिवेशन के साथ हम लोग कुछ यहाँ से एक और फॉर्मूला निकलेगा जो हम आगे आगे डिस्कस करेंगे ही। देखिए जैसे इस प्लेन में मान लीजिए एक्सिस ड्रॉ करने के बाद यहाँ अगर एक पॉइंट है तो इस पॉइंट का कुछ ना कुछ तो कोऑर्डिनेट होगा ना। कोऑर्डिनेट हो सकता है टू थ्री हो जाए या टू माइनस थ्री हो जाए, कुछ भी हो सकता है। तो इसलिए यहाँ पे एक जनरल वैल्यू ली है। तो अगर पहला पॉइंट है तो ये एक्स वन और वाई वन, मतलब इस पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट एक्स वन हो गया, वाई कोऑर्डिनेट वाई वन हो गया। सेकेंड पॉइंट मान लीजिए हम यहाँ बी ले लेते हैं जिसका कोऑर्डिनेट हो गया x two and y two हो गया। तो इस दोनों के बीच का क्या निकाला, डिस्टेंस बताना है आपको। ए बी इक्वल्स डिस्टेंस कितना होगा, कितना यूनिट्स हो जाएगा। तो इसके बीच का जो डिस्टेंस होगा ये इस फॉर्मूला से निकलेगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे x two minus x one to the whole square है, इसे आप x one minus x two का होल स्क्वायर कर दीजिएगा तब भी सही होगा, कोई दिक्कत नहीं होता, ठीक है। तभी आपको आंसर मिल ही जाएगा और ऐसे ही बनाया जा सकता है। आखिर क्यों होता है उसका भी डिस्कस हम लोग आगे करेंगे। तो चलिए पहले इस फॉर्मूला को कैसे डराइव करते हैं, ड्राइव करने के बाद इस पर आपको हम एक दो क्वेश्चंस भी बताएंगे कैसे करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग डेरिवेशन स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस इस फॉर्मूला को ड्राइव करने के लिए हम क्या करते हैं कि एक एक्सिस जो होता है वो ड्रॉ कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए ये हो गया आपका वाई एक्सिस, ठीक है, और ये हो गया क्या एक्स एक्सिस। वैसे इधर की जरूरत नहीं है, और ये दोनों एक्सिस जो है ना ओरिजिन पे कट रहा है ओ पॉइंट पे, ओके, ये एक्स एक्सिस हो गया।
मानते हैं कि सपोज ये दो पॉइंट है किसी भी क्वाड्रेंट में, देखिए वैसे ये जो एक्सिस जब ड्रॉ करते हैं तो दोनों एक दूसरे को परपेंडिकुलर हो जाता है। परपेंडिकुलर मतलब यहाँ 90 एंगल बनाएगा, है ना। दोनों axis, both axis are intersect to each other at 90 degree. 90 degree पे ये दोनों क्या करेगा, इंटरसेक्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ 90 का एंगल हो जाएगा। यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे ये जो है ना first second third and fourth quadrant, इतना तो आपको पता होगा। तो किसी भी क्वाड्रेंट में आप इन दो पॉइंट को ले सकते हैं, या एक इधर एक इधर कहीं भी ले सकते हैं, लेकिन डिराइव करने के लिए आप एक थोड़ा सा सिंपल वे में थोड़ा समझ लीजिए, ठीक है। तो सपोज ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट मान लीजिए पॉइंट ए जो है आपको यहाँ पे है, ठीक है, ये पॉइंट ए हो गया, और ये पॉइंट बी जो है यहाँ पे है, यहाँ पे पॉइंट बी है, ओके। तो बी का कोऑर्डिनेट हम लिख लेते हैं, किसी को भी पहले लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, एक्स टू वाई टू, ठीक है। और एक्स और ए का जो कोऑर्डिनेट है वो क्या है, x one comma y one है, ठीक है। देखिए इस दोनों को क्या करते हैं, ज्वाइन कर लेते हैं, मतलब हमको ये ए बी डिस्टेंस बताना है, ए बी डिस्टेंस क्या होगा और ए बी डिस्टेंस होगा कितना। तो यहाँ फॉर्मूला जो लिखा हुआ है root under x two minus x one to the whole square plus y two minus y one to the whole square. देखिए आपको थोड़ा कॉन्सेप्ट समझना है, थोड़ा ध्यान से देखिए क्या करिए। ये जो पॉइंट ए है, ए से आप देखिए ये जो एक्सिस, ये जो एक्स एक्सिस है, इसका नेमिंग करें तो हम ओ ओ ओ एक्स देख रहे हैं। तो थोड़ा सा कंस्ट्रक्शंस करना होगा। क्या करना होगा, इसमें कुछ कंस्ट्रक्शंस करेंगे। कंस्ट्रक्शंस में क्या करेंगे, ए से, इस ए से हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेते हैं, क्या, ए एल, ठीक है, एल ले लेते हैं, ओके। तो draw, draw A L perpendicular to O X, मतलब ये जो एक्स एक्सिस है इस पे क्या किए हम, ए एल परपेंडिकुलर ड्रॉ किए। देखिए परपेंडिकुलर ड्रॉ किए मतलब बिल्कुल सीधा हो जाएगा, तो सीधा हो जाएगा मतलब यहाँ पे 90 का एंगल बनाएगा। ठीक उसी तरह से बी से क्या करिए आप, बी से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लीजिए ओ एक्स पे, यहाँ भी परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लीजिए, तो एल के बाद एक एम लेटर मान लीजिए, तो क्या हो जाएगा, comma B M, B M perpendicular to O X, ये भी ओ एक्स में ही परपेंडिकुलर ड्रॉ किए। उसके बाद देखिए यहां से क्या करिए, इस ए से एक और परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लीजिए आप, किस पे, इस बी एम पे। ये जो बी एम दिख रहा है ना, ये जो बी एम दिख रहा है, इस पे क्या करिए आप एक परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लीजिए, क्या सी ए कर लीजिए, क्या कर लीजिए, सी कर लीजिए, ए सी, तो ए ए बी सी एक ट्रायंगल बन जाएगा, ठीक है। तो देखिए ए सी, साथ ही साथ क्या किया हम, A C perpendicular to B M, B M, ये जो, ये जो बी एम जो हम पहले ड्रॉ किए थे उस पर क्या किए, ए सी परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिए। अब देखिए ए सी बी एम पे परपेंडिकुलर है तो ये एंगल हो जाएगा 90 डिग्री का, होगा कि नहीं होगा, क्योंकि परपेंडिकुलर ड्रॉ किए तो बी एम पे परपेंडिकुलर है तो ये सी एंगल क्या हो जाएगा, 90 का एंगल हो जाएगा, 90 डिग्री का हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से ये जो ये जो ट्रायंगल बन गया, ये जो ट्रायंगल बन गया एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। क्या बन गया ये? राइट एंगल ट्रायंगल, क्योंकि इसमें एक 90 डिग्री एंगल हो गया। तो देखिए इस राइट एंगल ट्रायंगल में, इस राइट एंगल ट्रायंगल में ये हो जाएगा ए सी हो जाएगा। देखिए ये यहाँ पे एक इमेजिनरी लाइन हम लिखे हैं, डॉट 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 लाइन लिखे हैं, लेकिन बार बार इस पे हम लिखेंगे तो ये एक <laughs> लाइन बन जाएगा, ठीक है। तो आप डॉट डॉट में ही मिला के रखिएगा। ये ए सी क्या हो जाएगा, इसका बेस हो जाएगा, और ये बी सी क्या हो जाएगा, इसका परपेंडिकुलर हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा? तो बताइए इसमें आपको हाइपोटेनस निकालना है, तो हाइपोटेनस निकालना है तो उसके लिए हमको क्या चाहिए, हमको base and base and perpendicular का वैल्यू चाहिए। तो समझिए ये दिया हुआ है, यही आपको फाइंड करना है, कैसे निकलेगा देखिए जरा जरा ध्यान से देखिए। आपको क्या है ना, ये जो बी कोऑर्डिनेट गिवन है, या चलिए हम ए कोऑर्डिनेट जो गिवन है, तो इसका मतलब क्या हुआ, ए कोऑर्डिनेट देखिए ए पॉइंट यहाँ पे है और ये जो पॉइंट एल है, है ना, एल है, ठीक है। देखिए ये जो एक्स वन जो वैल्यू है क्या है, ये एक्स कोऑर्डिनेट है। एक्स कोऑर्डिनेट मतलब distance from origin, origin to L on the X axis. मतलब आपको ये जो डिस्टेंस है, ये वाला जो क्या है, ये जो डिस्टेंस दिख रहा है आपको, ये जो डिस्टेंस दिख रहा है ये कितना है, ये हो गया एक्स वन हो गया, ये कितना हो जाएगा, एक्स वन हो जाएगा, ठीक है। ये क्या होगा, एक्स वन होगा। और ये जो डिस्टेंस दिख रहा है, ये वाला जो डिस्टेंस दिख रहा है, ये हो, ये वाला, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपको वाई वन। ये अगर आप समझ गए तो समझिए क्वेश्चन आप समझ गए, आप तब आसानी से प्रूफ कर सकते हैं, ठीक है। ये वाई वन मतलब ए एल, ए एल क्या हो जाएगा, वाई वन, ए, ए एल का वैल्यू वाई वन हो गया और ओ एल का वैल्यू क्या हो जाएगा, एक्स वन हो जाएगा, ठीक है, एक्स वन। क्योंकि अरे यहाँ जो, यहाँ जो होता है कोई पॉइंट मान लीजिए यहाँ थ्री फोर पॉइंट दिया हुआ है, थ्री पॉइंट थ्री फोर अगर कोई पॉइंट है, ये ओरिजिन है, तो यहाँ से एक्स एक्सिस पर का जो वैल्यू है, एक्स एक्सिस पे जो वैल्यू होगा वो थ्री हो जाएगा, होगा ना। और ये फोर मतलब क्या हो गया, ये फोर हो गया, तो आपको कौन सा वैल्यू, वाई एक्सिस पर का वैल्यू हो गया, तो वाई एक्सिस पर का वैल्यू फोर हो गया, तो ये फोर है, अगर ये फोर है तो ये भी फोर हो जाएगा और ये थ्री हो जाएगा। तो उसी तरह से ये एक्स वन हो गया, ठीक है। अगर आप इसको इधर ज्वाइन कर लेते हैं तो ये हो गया वाई वन, ये क्या हो गया वाई वन, और जब ये वाई वन तो आपको ए एल भी क्या हो जाएगा वाई वन। अब देखिए, ठीक है, ए एल अगर वाई वन है तो क्या हो जाएगा, सी एम भी आपको वाई वन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हम आप जो यहाँ से क्या किए हैं, ए सी परपेंडिकुलर ड्रॉ किए हैं, तो ए एल का जो वैल्यू होगा वही क्या हो जाएगा, सी एम का वैल्यू हो जाएगा, ठीक है। तो सी एम, सी एम यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो वैल्यू है वो क्या हो गया आपको वाई वन हो गया, ओके। अब चलिए, अब थोड़ा सा वैल्यू देखिए, पूरा यहाँ से लेकर के यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू, यहाँ तक की वैल्यू क्या है ये देखिए, आपको क्या है, ये वाला कोऑर्डिनेट बी है ना, ये जो बी है इसमें देखिए, इसमें ओ से लेकर के एम तक का डिस्टेंस, ओ एम डिस्टेंस, तो ओ एम क्या हो जाएगा, ओ, ओ एम मतलब एक्स एक्सिस पे जो डिस्टेंस है वो क्या हो जाएगा, एक्स टू हो जाएगा। तो ये हो गया आपको एक्स टू। बस इसी को समझने में दिक्कत है, ठीक है। ये अगर आप समझते हैं तो डेरिवेशन और सिंपल है। देखिए तो ये ओ एम क्या हो जाएगा, ओ एम एक्स टू हो जाएगा, और ये पूरा यहाँ से लेकर के ये जो बी एम है, ये बी एम क्या हो जाएगा, बी एम हो जाएगा आपको वाई टू हो जाएगा। बी एम क्या हो जाएगा, वाई टू हो जाएगा, ठीक है, वाई टू हो गया। मतलब यहाँ पे ये जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट इससे मिलेगा ना, तो वाई टू डिस्टेंस ये हो गया, वाई एक्सिस वाला डिस्टेंस यहाँ पे ओरिजिन है, है ना, ये, ये वाला जो डिस्टेंस है ये हो जाएगा वाई टू पूरा यहाँ से लेकर के यहाँ तक, तो ये भी वाई टू हो गया। अब हम ये क्यों किए हैं, हम ये इसलिए किए हैं क्योंकि हमको इस कोऑर्डिनेट, इस ट्रायंगल में बेस और परपेंडिकुलर मिल जाए। देखिए आपको क्या है ना कि इस चीज़ को आप इधर लिख भी सकते हैं थोड़ा सा। देखिए हमको क्या है कि एल एम, जितना एल एम का वैल्यू होगा, किसका, जितना इस, जितना इस एल एम का वैल्यू होगा, जितना एल एम का वैल्यू होगा उतना ही किसका होगा, ए सी का वैल्यू होगा, होगा कि नहीं होगा। तो देखिए A C equals L M, A C equals L M, क्योंकि हमको इस ट्रायंगल में ए सी बता, पता करना है, तो A C equals L M. L M कैसे निकलेगा, तो एल एम निकलेगा ओ एम में से, इस ओ एम में से ओ एल को घटा देंगे। देखिए ओ एम माइनस ओ एल, जरा देखिए ओ एम, ओ एम का वैल्यू कितना है, ओ एम का वैल्यू है आपको एक्स टू और ओ एल का वैल्यू क्या हो गया, एक्स वन हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आपको ए सी का वैल्यू क्या निकल गया, ए सी का वैल्यू निकल गया X two minus X one, X two minus X one निकल गया, ठीक है। सिमिलरली आपको बी सी का वैल्यू यहाँ बी है, ये क्या है, ये बी है ना, तो बी सी का वैल्यू निकालिए। तो देखिए बी सी इक्वल्स क्या हो जाएगा, तो बी सी हो जाएगा पूरा ये बी एम, बी एम सॉरी देखिए बी सी निकालने के लिए ये जो, ये जो, ये, ये जो बी सी है ना, इस बी सी को निकालने के लिए क्या करना होगा, इस बी एम में से क्या करेंगे हम, सी एम को घटा देंगे। क्या करेंगे, बी एम माइनस सी एम, ठीक है। तो बी एम आपको पूरा वहां से वहां तक क्या है, वाई टू है, और सी एम क्या है आपको वाई वन है, तो Y two minus Y one हो गया। ये क्या हो गया, ये हो गया आपको Y two minus Y one हो गया। ये किसका, बी सी का वैल्यू। तो अब बताइए फ्रॉम या in triangle, in triangle A C B, A C B, A C B, A C B triangle में using, using Pythagoras, using पैथा, पाइथागोरस थ्योरम तो आप जानबे करते हैं ना, Pythagoras theorem, पैथा, पाइथागोरस थ्योरम, पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, square of hypotenuse is equal to the sum of the square of other two legs, other two sides. तो हाइपोटेनस के स्क्वायर क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस के स्क्वायर मतलब ए बी है, ए बी इसका हाइपोटेनस है, तो हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल्स क्या हो जाएगा, इसका जो ए सी क्या है, ए सी इसका हो गया आपको बेस का स्क्वायर, अब प्लस प्लस ये क्या है, ये आपको बी सी इसका परपेंडिकुलर है, प्लस बी सी का स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब देखिए ए सी स्क्वायर, तो ए सी, ए सी का वैल्यू हो गया आपको क्या, x two minus x one का स्क्वायर, ठीक है। अब plus B C, B C हो गया आपको क्या, y two minus y one का स्क्वायर, ठीक है। और ये जो स्क्वायर उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा आपको, ए बी इक्वल्स हो जाएगा root under, root under x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये जो डेरिवेशन था ये हमको निकल गया, ठीक है, एकदम सिंपली निकल गया। सिर्फ क्वेश्चंस दिया था उसमें सिर्फ हम लोग वैल्यू फाइंड कर लिए बेस और परपेंडिकुलर का, फिर पाइथागोरस लगा करके हाइपोटेनस निकाल लिए। अब देखिए इस, इस फॉर्मूला से आप क्वेश्चंस को इजीली बना सकते हैं। जब आपको कभी भी देखिए यहाँ पे आपको क्वेश्चंस ऐसे भी दिया रहता है फॉर्मूला में कि root under difference of x coordinate to the whole square, difference of x coordinate, क्योंकि ये एक्स कोऑर्डिनेट है ना, दोनों ही पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट का डिफरेंस ले लीजिए, तो आप किसी भी, किसी भी पॉइंट में से किसी को घटा दीजिए तो कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि अगर आप ए माइनस बी का होल स्क्वायर और बी माइनस ए का होल स्क्वायर लिखिएगा ना, तो ये दोनों का होल स्क्वायर सेम ही आएगा। आप करके देख लीजिए, दोनों का होल स्क्वायर क्या होगा, सेम है। इसका भी A square, A square minus two A B plus B square, और इसका भी क्या हो जाएगा, A square minus two A B और प्लस बी स्क्वायर, दोनों का क्या निकलेगा, सेम निकलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जगह ही कमी है इसलिए इसको थोड़ा सा हम इरेज करके रखेंगे, नहीं तो ज़्यादा गैदरिंग हो जाएगा। अब यहाँ देखिए इस पे क्वेश्चंस कैसे बनेगा, तो मान लीजिए, अगर मान लीजिए यहाँ पे एक पॉइंट ए है जिसका कोऑर्डिनेट टू थ्री दिया हुआ है, टू कॉमा थ्री, एक पॉइंट यहाँ बी है जिसका कोऑर्डिनेट मान लीजिए सिक्स माइनस टू दिया हुआ है, ठीक है। तो कह देंगे इसका डिस्टेंस बताने के लिए ए बी इक्वल्स, तो आप क्या करेंगे, A B equals root under. देखिए और क्वेश्चंस करेंगे, अभी ये वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग हो जाएगा, हम लोग और अगले वीडियो में और भी बहुत सारे क्वेश्चंस देखेंगे, ठीक है। तो ए बी इक्वल्स, तो क्या करना है आपको, एक्स कोऑर्डिनेट का डिफरेंस निकालिए। तो मेन तो इसमें आपको हम बताए हैं कि फॉर्मूला को कैसे डिराइव करेंगे, ठीक है। तो आपको एक्स कोऑर्डिनेट देखिए, इसमें एक्स का वैल्यू ये दो वाला हो गया, इसमें एक्स का वैल्यू क्या हो गया, छः वाला हो गया। तो किसी में से किसी को आप घटा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो दो में से छः को ही घटा लेते हैं, तो दो में से छः को घटा दीजिए, इसका स्क्वायर कर लीजिए, फिर बीच में प्लस। अब देखिए यहाँ, यहाँ ये हो गया थ्री हो गया वाई का वैल्यू, इधर हो गया माइनस टू वाई का वैल्यू, तो थ्री थ्री अब माइनस क्या करिएगा आप, थ्री और ये माइनस फॉर्मूला वाला माइनस है, अब फिर माइनस टू क्या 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 करिएगा, देखिए थ्री अब माइनस टू करिएगा तो फिर से माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, इसलिए डायरेक्ट यहाँ पे हम क्या दे देते हैं, प्लस दे देते हैं, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसका स्क्वायर कर दीजिए। अब यहाँ पे आप टू माइनस सिक्स करते हैं तो ये हो जाएगा माइनस फोर का होल स्क्वायर, अब प्लस हो जाएगा three, three plus two five का होल स्क्वायर, इसमें रूट अंडर लगा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ माइनस फोर का स्क्वायर सोलह हो जाएगा और ये पाँच का स्क्वायर पच्चीस हो जाएगा। तो इसको ऐड करने के बाद ये कितना हो जाएगा, फोर्टी वन हो जाएगा, तो रूट फोर्टी वन ही लग जाएगा, रह जाएगा। इसमें आप यूनिट्स लगा दीजिए, क्या लगा दीजिए, यूनिट्स, क्योंकि फोर्टी वन का स्क्वायर रूट तो निकलेगा नहीं, तो ये इसका रूट फोर्टी वन इसका आंसर आ गया, ठीक है।
अब चलिए यहाँ से आपको हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला निकलेगा क्या, कि जब आपको कभी किसी पॉइंट का डिस्टेंस कह देगा ओरिजिन से निकालने के लिए, कहाँ से, तो ओरिजिन से। तो देखिए थोड़ा सा यहाँ पे आप समझिए कि ओरिजिन का कोऑर्डिनेट क्या होता है। ओरिजिन का कोऑर्डिनेट जो होता है ओ मतलब जीरो कॉमा जीरो, क्या होता है zero comma zero. Coordinate of origin is क्या, जीरो, क्योंकि ओरिजिन पे एक्स और वाई दोनों का वैल्यू जीरो हो जाएगा, तो एक्स और वाई दोनों हो गया। ये, ये जो है ना ये ओ है, क्या है, ये लेटर ओ है, ओके। अगर आपको ओरिजिन से, इस ओरिजिन से किसी पॉइंट ए की डिस्टेंस, मतलब ए का कोऑर्डिनेट कुछ ना कुछ दिया होगा, तो देखिए यहाँ पे दो पॉइंट था इसलिए एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू किया। यहाँ कोई ऐसा पॉइंट, एक ही पॉइंट है, तो यहाँ मान लीजिए हम एक को एक ऐसा कोई पॉइंट एक्स वाई है, क्या है, एक्स वाई है, ठीक है। एक्स वन वाई वन लीजिए, जो मन है वो ले सकते हैं आप। तो कोई वैल्यू दिया रहेगा लेकिन यहाँ पे एक जनरल वैल्यू लिया है, तो इसके बीच का डिस्टेंस क्या निकलेगा, ओ ए। ओ ए निकालने के लिए क्या करेंगे हम, इसमें से क्या करना होगा कि हम इस, इसी फॉर्मूला का यूज करेंगे। तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है और इसका एक्स कोऑर्डिनेट एक्स है, तो जीरो माइनस एक्स करिएगा रूट अंडर, क्या करिएगा जीरो माइनस एक्स, तो माइनस एक्स का होल स्क्वायर आप प्लस जीरो माइनस वाई करिएगा तो माइनस वाई का होल स्क्वायर। तो इस तरह से ये क्या हो जाएगा, x square plus y square निकल गया, ठीक है। तो ये भी एक आपका एक फॉर्मूला है, ये भी क्या है, फॉर्मूला ही है, ठीक है। तो यहाँ से ओरिजिन से, ओरिजिन से किसी पॉइंट का डिस्टेंस अगर आपको कह दिया जाएगा कि find the distance of point six, find the distance of point six eight, find the distance of point six eight from the origin, इस पॉइंट का डिस्टेंस, ये पॉइंट मान लीजिए पी है, तो पॉइंट पी का डिस्टेंस आपको ओरिजिन से बताना है। तो ओरिजिन का कोऑर्डिनेट्स ओ, ओ पी ले लीजिए, इसका क्या ले लीजिए O P, O P equals क्या हो जाएगा रूट अंडर, तो सीधे जो आपको दिया रहेगा, क्योंकि जीरो वाला तो माइनस होकर जीरो को वैल्यू नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो सीधे जो पॉइंट दिया हुआ, क्योंकि जब ये ओरिजिन से कहेगा तब इतना शॉर्टकट में लगाना है, क्या करिएगा सिक्स का स्क्वायर प्लस एट का स्क्वायर, तो सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स प्लस एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, इस तरह से आपको हंड्रेड हो जाएगा और रूट हंड्रेड और टेन निकल जाएगा, ठीक है, टेन आंसर हो जाएगा। तो होप कि आपको distance formula का जो डेरिवेशन था और इस पर हम दो एक दो एग्जाम्पल बताए हैं, ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। मिलेंगे, मिलेंगे अगले क्लास में हम लोग अगले कुछ क्वेश्चंस के साथ, और हम आपको सारे फॉर्मूला को डिराइव करें, करेंगे यहाँ पे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से क्लास टेन से। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।